नमस्कार दोस्तों, रोहित है, 69th BPSC के बाद ये हमारी और आपकी पहली मुलाकात है मतलब जिस पे हम लोग आराम से बात कर रहे हैं, कट अफ वगरह को छोड़ कर देखो, basically हम लोग ये चीज़ पर discuss करने वाले हैं, कि जिनका prelims नहीं हो रहा है, उसके साथ अभी हम लोग है जो भी mains वाले लोग हैं, उनके लिए हम लोगों ने दक्ष बैच लॉंच कर दिया है, और वो pick up में चल रहा है पर बहुत ऐसे लोग हैं, जो borderline पर हैं, जो borderline पर लोग हैं, मेरा उनसे number निवेदन ये है कि आप mains की तयारी करें, पर बहुत ऐसे लोग हैं, जिनको 65 या 65 से कम आ रहा है या अगर general mail की मैं बात कर रहा हूँ, अगर मानते हैं कि आपका 70 से कम आ रहा है, 70 के आसपास आ रहा है तो don't be under the false impression की 70 number cut off जाएगा, 70 या 70 से कम नंबर है, तो आपको 70 भी VPSC को target करना चाहिए पर ये important ये हैं कि बहुत लोग आप लोग mail कर रहे हैं, message कर रहे हैं कि course launch करिए, course launch करिए, course launch करिए देखो पूरा market में course launch हो चुका है, अगर हम market के हिसाब से चले, तो हमें भी course launch कर देना चाहिए था पर ये हम लोगों के value system के खिलाफ होगा, जब तक उस paper को analyze हम लोग खुद ही नहीं करेंगे, जब तक हमें पता नहीं होगा कि question कहां से cherry picked किये गए हैं, जब तक हम लोग उसको अच्छे से strategy का part नहीं बनाएंगे, तब तक आपके समक्षाना भीमानी है, course आते रहेगा, बि पास build लगी हुई है, इस label का है, it is all about the credibility, तो credibility maintain करने के लिए, आपका विश्वास नहीं खोने के लिए, हम लोग अभी all time लेंगे, और 2-4-5 दिन मक्त लगेगा, अगर सब चीश सही रहा तो 15 October से, 15 October से हम लोग सत्तरवे VPSC का course launch कर देंगे, तो आपके जहर में आ रहा कि question कहां से pick up किया गया होगा, तो हम अपनी strategy को कैसे streamline करेंगे, हम आपको कैसे guide कर सकेंगे, तो आपके समक्षमिष ये प्रस्तुत है, क्योंकि हमें पता है कि question कहां से pick up किया गया है, जो भी master topi पहन के, t-shirt पहन के, मुरेठा बांध के, जो भी नो टंकी कर रहा है, आप उ is a crack book for the BPSC, अभी भी तुम घटना चक्र पढ़ हो, तो कि NCRT पढ़ना और पढ़ना बढ़ा मुस्किल काम है, NCRT लोग बोल देता है कि करनों पर NCRT को समझना, उसको समाहित करना बहुत मुस्किल काम है, तो दोस्तो, अब इसका जबाना चला गया है, तो मेरा आपके पा करना चाहते हैं, तो आपको dedicatedly 6-8 मंथ देना ही पढ़ेगा, पर यह जो सतर्वी BPSC है, इसके पहले हमें strategy पता होना चाहिए, कि strategy क्या है, अब मैं आपको दिखाता हूँ, मात्र एक किताब काम करेगा, और वो किताब है कि NCRT, तो आप बोलेंगे कि आप नया क्या बता दि क्या है, कि question क्या है कि Amba by a women freedom fighter belong to which of the following state of the India, correct answer is Karnatka my dear friend, this question has been cherry picked from the NCRT, जहां पर लिखा हुआ है कि women in the freedom struggle, Amba by from the Karnatka, आप बताओ यह question has been cherry picked from the NCRT, भम और आप गलत कर गे, हम आपको और दिखा रहे हैं, जहां पर NCRT का भी कोई तोड ही नहीं है मेरे बंधू, आपको मै अंगिनत सवाल दिखा रहा हूँ, यह question देखो, बहुत लोग इस question को गलत किया है, आप देखो NCRT, यह question कह रहा है कि according to the Chinese source, Meghwarman, the ruler of the Sri Lanka, sent a missionary to which of the falling गुपता, कौन गुपता गुपता रुलर था, see this my dear friend, NCRT से है, यहां पर word ही उठाया है, according to the Chinese source, the Meghwarman, the ruler of the Sri Lanka, sent a missionary to the Sam Buddha for the permission to build a Buddhist temple at the Gaya, my dear friend, अगर जो question stator है, उसके पास NCRT लेकर बैठा है, और फिर question को state किया है, the days of the Lucent is gone, the day of the Ghatna Chakra is gone, you will have to read NCRT, ठीक है, कैसे पढ़ना है हम लोग discuss करेंगे, कैसे हम लोग move करेंगे, यह discuss करेंगे, पर हमें पहले पता तो हो कि question कहां से तुम पूछ रहे ह question यहां से पूछ रहा है, NCRT से directly picked up question है मिर दोस्त, unlimited number of the questions, अभी हम आपको दिखाएंगे, आपका आँख खुला का खुला रह जाएगा, कि देखो, question है human capital पे, human capital, human capital पे भी discussion हो रहा है कि only four होगा, कि only three and four होगा, directly word toward NCRT से pick up किया हुआ है, और देखो, question कर रहा है कि which of the following will fall among the non-planned expenditure of the government, बहुत लोग इस वो गलत करके आया है, पर यह question देखो, यहां पर directly साफ लिखता है, कि interest payment on the market loan, external loan and from the various reserve fund constitute a single largest component of the non-planned government expenditure, यह NCRT का question है, NCRT जो economic से वहां से question उठा लिया है, अब आप पुछे बताओ, कि एकक चीज NCRT से पुछा हुआ है, इस सारा चीटों NCRT से दिया ही हुआ है, और आपको भी दिखा रहे है, अजन्ता painting, NCRT से directly लिया गया है, कि बुधिस्त्त पेंटिंग कहा है, तो अजन्ता की गुफा से लिया गया है, अब आपको सुरू से हम दिखाना स्टार्ट करते हैं, तो आपको लगया कि सब दो च हमारे तरकस में भी है, हर जगा है, हमने भी बताया है, तो हम लोग से NCRT पढ़ के ही बताया हुए है, तो देखो, Jim Swatson and Francis Crick, NCRT, ठीक है, ये वाला question, directly NCRT, अमरेश जी अपने वीडियो में भी बताया हुए है, directly NCRT से है, photo sale, directly NCRT के photo electric sale, कहा है, जानते हैं किजी question, but they are directly picking वो word by word pick up कर रहा है, वहाँ से, at center of the curvature, ये हम लोग के science की किताब से है, हम लोग का science का किताब NCRT से है, इसको हमने copy किया था, वहीं से है, अल्नीनो करेंट, जवनी भर का question है, NCRT में साफ लिखा हुआ है, अगर इसको तुम question गलत कर रहे हो, जिसका मतलब किये हो गया, कि हमको NCRT is the way out, NCRT is the way forward, अभी और देखो, और जो master सब पढ़ रहा है, उसको भी बूलो, नाच पंतीज, सीधाज, योगीज, नाच जाटी नहीं पढ़ेंगे, तो हम दोग भी updated हो जाएंगे, यह कोई बड़ी बात नहीं है, किसी पर छीटा कसी की बात नहीं है, जो भी है, उसको पढ़ना ही पढ़ेगा, देखो, यह easy question है, पर हम बस आपको दिखाना चाहते है, कि directly word pick up कर रहा है, इस्तूपा, बिहारा, stone pillars, एक चीज़ बस मुझे यह दिखाना है, कि word by word pick up कर रहा है, और कुछ नहीं कर रहा है, बाबर introduced a new mode of the warfare in India, although the gun powder was known in India before, अब देखो, यही question अगर जैसे हमको पता चला, introduction of the gun powder in the subcontinent, हम जैसे एक को काटते हैं, दो मिनट में correct answer के पास पहुंचाते हैं, तो कहने का मतलब है कि NCRT has become so important in the preparation, कि देखो अभी NCRT पे अगर उसका 50% stress है, तो याद रखना कि अगला जो 70 BPSC होगा, इसका stress बढ़के 75% होने वाला है, जहां भी जाना है, X, Y, Z, Lambda, जो poaching का मन है वहाँ जाना, पर यह चीज़ ध्यान रखना, कि उसका master भी NCRT पढ़ता हो, वहाँ पर NCRT पढ़ाया जाता हो, अभी भी अगर Lucent पे अगर तुम विश्वास करते हो, और घटना चक्र पर विश्वास करते हो, तो अपने पाओं में कुलहारी मारोगे और कुछ नहीं करोगे, अस्ट प्रधान, NCRT से direct question है मेरे बंधू, अब देखो, directly अस्ट प्रधान महीं से question है, दूसरे जगा भी दिया हुआ है, पर NCRT का हम बता रहे हैं कि word by word कर रहा है, बहुत लोग ये question गलत किया है कि what is the concentration of the solution, टोपी पहन के और सभी पहन के गलती किया है, है ना, तो NCRT से directly question है, हम बता रहे हैं कि NCRT से तो directly question है, दो मिनट के अंदर NCRT concentration of the solution की बात हो रही है, देखो Communist Party of India वाले बहुत लोग गलत किये हो, देखो भारतिये जनता पाटी कब बना है, Communist Party of India मार्ट से 64 में बना हुआ है, Communist Party of India एमेन रॉल वाला 25 में बना हुआ है, बहुजन समाज पाटी 84 में बना हुआ है, औल इंडिया त्रिम्नल कॉम्रेसों इस से औल ठानवे में दि Indian Constitution at Work, NCRT का है, ये किताब जितना प्यारा है और जितना सुंदर भासा में लिखा गया है, कोई किताब इसकी बराबरी नहीं कर सकता है, ये NCRT की किताब है, आपके conceptual understanding और समझ बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है, अभी हम आपको बताने वाले हैं कि कहां से आपको पढ़ अब तुम देखो, यहां पर लिख रहा है, इट इस comprises of the 21 island, यहां पर तुम देखो, इट comprises of the 21 island, वर्ड बाइ वर्ड पिक अप किया, यहां पर सीकाव का, डुगॉं का, इच एज एवरी वर्ड को पिक अप किया है, और सिधा question frame करके आपको चुप-चप देदिया है, ठ देखो, यहां पर साफ लिख रहा है on the basis of the molecular target, NCRT का directly pick up question है, यह वैक्सिन वाला देखो, ठीक है, economic survey यह सारा सब दिया हुआ है, है न, यह भी, देखो, यहां पर पूरा सारा चीज ही दिया हुआ हुआ है, globalization वगर, economic survey, सारा चीज, NCRT कहीं है, हम यह पर दिखाना चाहा है, इम्मुनिटी पर कैसे काम करता है, यहां पर देखो, साफ लिखा हुआ है, the principle of the immunization or the vaccination is based on the property of the memory of the immune system in vaccination, antigenic protein of the inactivated or the weakened pathogen, दो मिनट के अंदर रहा है, करें कि, word by word और पिक अप कर रहा है, आप इसको देखो कि, N number of the questions है, जो आपको दिखाना चाहते है, इसका correct answer 179 है, यह नहां पर देखो, the total number of parallels that's drawn including the equator will be 179, और देखो, यह question है कि, lab grown diamonds कहां है, देखो, graphite is also very, graphite is also very, diamonds can be synthesized, मतलब, synthesize कर सकते हो, by subjecting a pure carbon, तो यहां पर pure carbon क्या है, भाई, pure carbon is a graphite, correct answer is graphite, कहने का मतलब है कि, NCRT से ऐसा है, वो question pick up किया है, कि आपको पसंद आ जाएगा, हम कुछ few samples आपको दे रहे हैं, तो अब as of now हमें पता हो गया है, कि question कहां से pick up किया गया है, तो देखो, अगर quality start करना, तो मेरा आप से पहला submission यह है, कि लक्षमी कान्त तो पढ़ना है, पर एक book है, Indian Constitution at Work, तो Indian Constitution at Work को पहले NCRT की किताब है, उसको जरूर पढ़ना, उसके ब spectrum जरूर पढ़ो, परसांस में spectrum start करने से पहले, एक बार बीपिन चंद्रा जरूर किताब पढ़ना, बहुत deep understanding देगा, वो NCRT की है, और उनकी अलग publication की भी किताब आती है, content से ही है, तो medieval history का जो NCRT आता है, उसको एक बार जरूर पढ़ना, बहुत important है, science का जो NCRT है, उसक जाओ, पर NCRT को पढ़ना मुस्किल काम है, NCRT को समझना मुस्किल काम है, क्योंकि NCRT बहुत explain नहीं करता है, तो हम लोग का काम ही रहेगा, कि हम लोग NCRT को easy बना दे, एक बार हमारा तय हो गया कि NCRT से question पूछ रहा है, पहले भी हमारे सारे courses NCRT पर थे, इस बार strictly on the NCRT pattern होंगे, हम लोग पहले coaching institute है, जो NCRT पर एक dedicated course launch किये थे, अगर आपको पता है, और वो पूरा course हम लोग 251 रुपया में दिया था, और पूरा NCRT का हम लोग ने सार उसको दिया था, दूसरे 51 में, तो कहने का मतलब है कि जो हम लोग start करने वाले हैं, जो सत्तरवी BPSC के ल करने वाले हैं, क्यों quality से start करने वाले हैं, क्योंकि देखो, quality से इस वा deep deep question बनाया है, अगर ध्यान से देखो तो, जो high court judge वाला question है, कि high court judge की संख्या कौन बढ़ा सकता है, बहत्रीन question है, maximum लोग उसमें parliament मारा है, correct answer president है, अगर आप देखोगे, तो collegium system में बहुत अच्छा questions उसने बनाया है, आपको पता होना चाहिए कि first judge case क्या है, second judge case क्या है, third judge case क्या है, तभी जाके आपको सुस्तर को solve कर सकते थे, तो quality एक understanding खोशता है, पहले वाला quality नहीं है, कि दासा article रट लिए और अपना काम हो जाएगा, so the quality needs understanding, will resume our courses, or will start our courses from the quality, which will be completely based upon the NCRT और लक्षमी कान भी covering होगा, तो हम लोग कोसिज कर रहे हैं कि 15 October से हो, देखो market के हिसाब से, business के हिसाब से, हमें कल जिसनी निक्जाम खतम हुआ था, आगले दिन launch कर देना चाहिए था, पर हम अपने आपको माफ नहीं कर पाते, क्योंकि जब हम हीं तयार नहीं है, जब हम ही को पता नही ही है कि हम लोग को किस direction में लेके चलना है, तो हम लोग क्या आपको guide करते, अब चीजे असपस्ट हो चुकी है, चीजे बहुत असपस्ट है, अब उसके हिसाब से हम लोग ने सारा अपने system को line कर दिया है, 15 October से हम लोग कोर्स launch कर देंगे, मिन्स वाला कोर्स चालू है, AC वा गरी रुह है